हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे proprietorship registration के बारे में कि अगर आप कोई भी business स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो उससे पहले बहुत सारी कन्फ्यूजन होता है कि आपको किस टाइप से registration करना है। तो उसके ऊपर हम एक प्रॉपर सीरीज़ लेके आ रहे हैं जिसमें हम आपको Step-by-Step बताएंगे कि किस में क्या बेनिफिट होता है। सपोज जैसे proprietorship होता है, पार्टनरशिप होता है, एलएलपी होता है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होता है। तो इन सब के ऊपर हम Step-by-Step आपको एक एक चीज़ें डिस्कस करके बताएंगे एक एक वीडियो में, जिससे कि आपको हर सारे चीज़ें क्लियर हो जाए कि आपको किस बेस पे आपको अपना business registration करना है। तो इसके लिए हमने सबसे पहला हमने स्टेप जो लिया है वो लिया है proprietorship firm registration के लिए। तो इसमें हमने पूरी प्रॉपर जो भी क्वेरी होती है वो सारी चीज़ें हमने क्लियर करने की ट्राई किया है। तो देखिए, सबसे पहला चीज़ होता है जिसमें proprietorship firm होता है वो इंडिविजुअल पर्सन स्टार्ट कर सकता है ईजिली, जैसे सिंगल इंडिविजुअल बोलते हैं इसको, ठीक है। कोई भी एक पर्सन अपना business स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे registration कर सकता है। अब इसके Benefits क्या क्या होते हैं, देखिए इसमें सिंगल ऑनरशिप होता है, जो भी ऑनर होंगे वो सारे सिंगल होंगे, उन्हीं के पास सारा राइट्स होता है, सारे सब कुछ होता है। सिंप्लीफाई registration होता है, उसके बाद लिमिटेड कॉम्प्लाइंसेस होते हैं। ये सारे चीज़ें हम आपको आगे भी Step-by-Step process में बताएंगे। अब इसका Benefits क्या होता है, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट Benefits होता है जो स्मॉल बिजनेसेस होता है उसके लिए सबसे बेस्ट रहता है। जैसे अभी आप स्टार्ट कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि आपको अगर इसमें growth होगा तभी आप आगे फ्यूचर में इस business को growth करेंगे, मतलब एक्सपेंड करेंगे। तो इसलिए आप कभी भी अगर इस टाइप से चाहते हैं तो आप proprietorship registration पे ही आप business स्टार्ट कीजिए। अब इसमें आ जाता है एडवांटेज क्या होता है। देखिए सबसे फर्स्ट एडवांटेज है easy to start and manage, low compliances requirement, full control of the proprietorship, maximum minimum setup cap cost और टैक्स बेनिफिट, ठीक है। तो ये पांच Benefits जो सबसे इजी होते हैं proprietorship के लिए ये होता है। और इसमें जो सबसे बेस्ट है वो है मिनिमम सेटअप कॉस्ट, क्योंकि जब भी आप proprietorship registration करवाते हैं तो इसमें कॉस्ट ज़्यादा नहीं लगता कभी भी, जो भी, और जल्दी से जल्दी आपका सारा registration हो जाता है। तो ये सबसे बेस्ट Benefits होता है। डिसएडवांटेज है इसके अनलिमिटेड लाइबिलिटीज़ होते हैं, क्योंकि आप खुद ही ऑनर है तो सारा लाइबिलिटी आप ही को उस पर वेयर करना पड़ेगा। No spread legal entity means इसमें इसमें क्या होता है कि ये गवर्नमेंट की तरफ से proprietorship कभी registration अप्रूव नहीं होगा, मीन्स कोई लीगल वो नहीं है कि आप proprietorship पे आप शो कर सकते हैं कि आपका proprietorship registration है। लिमिटेड growth होती है इसमें, लैक ऑफ कॉन्टिन्यूटी होती है। अब लीगल फ्रेमवर्क क्या होता है, not govern by specific law हो गया, उसके बाद compliant with shop and establish income tax act, GST हो गया आपके बाद। अब की रिक्वायरमेंट्स फॉर registration, देखिए इसमें क्या क्या चाहिए होता है। सबसे पहला चाहिए होता है प्रोप्राइटर का पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये कंपलसरी है। अगर आपके पास पैन कार्ड आधार कार्ड नहीं है तो आप proprietorship ओपन नहीं कर सकते। फिर बैंक अकाउंट ओपन करना होता है और proof of business rent agreement, utility bill हो जाता है। अब इसके बाद आप proprietorship में कितने टाइप से आप registration करवा सकते हैं, कौन कौन से registration आप करवा सकते हैं अगर आपको proprietorship पे registration करवाना है। तो देखिए सबसे पहला होता है shop registration of shop and establishment act. ये हर स्टेट का अलग होता है, जैसे यूपी का अलग है आपका, दिल्ली का अलग है, ठीक है। इसके अलावा आपका अगर महाराष्ट्र का है तो आपका अलग है, उसके बाद हरियाणा का है तो भी अलग प्रोसेस है। सभी का प्रोसेस अलग अलग है, किसी में गवर्नमेंट फ़ीस आता है, किसी में गवर्नमेंट फ़ीस नहीं जाता है, किसी में डिपेंड करता है आपके स्टाफ कितने हैं, आपके एम्प्लॉय कितने हैं, उसके ऊपर गवर्नमेंट फ़ीस होता है, किसी में नहीं होता है। नेक्स्ट आ जाता है आपका GST registration. GST registration तब आपके लिए कंपलसरी होता है जब आपका टर्नओवर ट्वेंटी लाख, ये आपका ट्वेंटी लाख हो जाता है। अगर आप सर्विस प्रोवाइडर है और फोर्टी लाख अगर आप मैन्युफैक्चरिंग है तो आपके लिए कंपलसरी होता है, नहीं तो आप GST नहीं भी लेंगे तब भी आपका वर्क चलेगा। उसके बाद आता है उद्यम रजिस्ट्रेशन। दोस्तों उद्यम रजिस्ट्रेशन आपको पता ही है, MSME जिसको हम पहले बोलते थे, इसके बेस पे भी आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ये भी आपके लिए प्रोप्राइटरशिप में बेनिफिट होता है करंट अकाउंट ओपन करने के लिए। उसके अलावा आपका शॉप लाइसेंस हो गया, ट्रेडमार्क आप ले सकते हैं। ट्रेडमार्क लेने का बेनिफिट ये होता है कि उस नेम से फिर इन फ्यूचर में कोई और बिजनेस उस नेम फॉर्म से नेम स्टार्ट नहीं कर सकता। इसके अलावा आप आईएसओ सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। आईएसओ सर्टिफिकेट का ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। इसका सबसे बेस्ट बेनिफिट होता है कि ट्रस्ट लोगों के बढ़ जाते हैं। फसाई लाइसेंस अगर आपका फूड से रिलेटेड कुछ है तो उसके लिए आपको फसाई लाइसेंस लेना कंपलसरी होता है, जिसको हम फॉस्फोस भी बोलते हैं। तो ये भी आपको लेना कंपलसरी होता है अगर आप फूड से रिलेटेड कुछ भी कर रहे हैं, आप रेस्टोरेंट या कुछ भी ओपन कर रहे हैं तो इसके लिए ज़रूरी होता है। अब इसमें आ जाता है आपको बिजनेस रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको नेम प्रॉपर सर्च करना होता है, जिसमें यूनिक नेम होना चाहिए, कॉम्प्लाइंसेस भी ट्रेडमार्क लो मीन्स अगर आपका फूड के रिलेटेड है तो आपको चेक करना पड़ता है ट्रेडमार्क में जाके कि इस नेम से पहले किसी ने अप्लाई या रजिस्टर्ड तो नहीं कर रखा। अगर अप्लाई या रजिस्टर कर रखा है तो उस नेम को आप अप्लाई ना करें। आप नेक्स्ट पहले आप जाके जैसे फूड के लिए होता है क्लास फोर्टी थ्री होता है ट्रेडमार्क में, इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आपको ईजिली मिल जाएगा हमारे साइट पे, ठीक है। तो वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं कि इस नेम से किसी ने पहले अप्लाई तो नहीं किया होगा, अप्लाई किया तो नहीं कीजिए, ठीक है। Avoid name establishment of business, जो पहले से जैसे सपोज पिज़्ज़ा हट है, ठीक है, या डोमिनोस है, या इसके बाद स्टारबक्स हो गया आपका, तो इससे रिलेटेड आप नाम ना रखें। अगर इस टाइप से आप रखते हैं तो उसमें भी आपको इन फ्यूचर इन्फ्रिंजमेंट का भी आपको प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें कभी भी ट्राई ना करें जिसके बेस पे आपको फ्यूचर में आपको नेम को बंद करना पड़े। तो ये चीज़ आपको दोस्तों ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट आ जाता है डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड। देखिए डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड में आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड हो गया, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी हो गया, रेंट एग्रीमेंट हो गया, proof of address of business हो गया, बिजनेस रिलेटेड डॉक्यूमेंट हो गया। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होते हैं स्टेप थ्री में। अब आ जाते हैं हम रजिस्ट्रेशन ऑफ शॉप। इसके लिए आपको आर स्टेट का एक अलग से वेबसाइट दिया होता है, जैसे यू दिल्ली का है तो आप दिल्ली शॉप लाइसेंस डालेंगे, फर्स्ट जो आपको डोमेन होगा, कभी भी आप डोमेन देखेंगे गवर्नमेंट का तो G O V dot in last में लिखा होगा, तभी आप उस पर जाके अप्लाई करें। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पे आप सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, जो फीस होगी वो आपको पे करना पड़ेगा, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट आ जाएगा। नेक्स्ट हो जाता है GST registration. GST के लिए देखिए जो मैंने आपको बताया था W W W dot G S T dot G O V dot in, ये आपको G S G O V dot in मिलेगा। आप यहाँ से खुद भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी टैक्स कंसल्टेंट या किसी प्रोफेशनल का भी आप वो एडवाइस वो ले सकते हैं आप हेल्प, ठीक है। आपको अगर GST registration भी करवाना हो तो LEGALTAX के थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है पैन कार्ड, आधार कार्ड आपका ऑलरेडी हो ही गया, उसमें GST रिसिप्ट आपको हो जाएगा जब आप प्रॉपर इसमें सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपको बैंक अकाउंट ओपन करना होता है जब आप GST ले लेते हैं और MSME ले लेते हैं, तो इसके बेस पे आपको करंट अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप अपना business रन कर सकते हैं, ठीक है। एडिशनल के लिए मैंने आपको बता ही दिया है, आईसी भी चाहिए तो आपका आईसी भी हो जाएगा इसके बेसिस पे। Compliances, maintain proper accounting report. देखिए अगर आप प्रोप्राइटरशिप में कर रहे हैं तो आप ट्राई कीजिए कि अकाउंटिंग रिपोर्ट, इनकम टैक्स आप एनुअली फाइल करते रहिए। अगर आपने GST लिया है तो उसमें तीन टाइप्स होते हैं, मंथली हो गया आपका और क्वार्टरली हो गया, ये दोनों आपको एक दोनों में से कोई भी आपको फाइल करते रहना है टाइम टू टाइम, जिसके बेसिस पे आपके पेनल्टी कुछ ना लगे, ठीक है। कॉस्ट की बात कर लेते हैं, देखिए GST हो गया आपका, MSME हो गया और बेसिक लाइसेंस हो गया। बेसिक लाइसेंस में आपका जैसे आईसी हो गया, इसके अलावा FSSAI हो गया, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका ISO हो गया, आपको मैंने जैसे बताया, और भी लाइसेंसेस है, बट इसमें से कोई भी आप लेते हैं तो उसका एक अप्रॉक्स कॉस्ट टू थाउजेंड से लेके आप thirty five thirty five hundred, four thousand, five thousand, जैसे डिपेंड करता है कि आप कौन सा लाइसेंस ले रहे हैं। जैसे आप आईसी ले रहे हैं, आईसी का आपको जो गवर्नमेंट फीस आती है वो फाइव हंड्रेड जाता है, प्लस अगर आप किसी प्रोफेशनल से करा रहे हैं तो आपका वन थाउजेंड से लेके आपका फिफ्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड तक का डिपेंड करता है कि आपकी केस कैसा है। उसके अलावा आप फसाई कर रहे हैं तो फसाई का आप एक अप्रॉक्स, एक अप्रॉक्स मैं आपको बता रहा हूँ वन थाउजेंड से लेके अब स्टार्टिंग हो जाता है फीस, जो कि डिपेंड करता है जैसे आपको स्टेट लेना है, सेंट्रल लेना है, बेसिक लेना है, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है फीस, ठीक है। उसके अलावा आपका हो गया आईएसओ हो गया, तो आईएसओ आपका फिफ्टीन हंड्रेड का स्टार्ट होके आपका ये चला जाता है फोर थाउजेंड, फाइव थाउजेंड तक का, तो ये डिपेंड करता है आपको इसमें से कौन सा लेना है, तो इस हिसाब से आपकी फ़ीस ऊपर नीचे होता रहेगा। अब कंक्लूजन देखिए, अगर आप कोई business स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्टिंग में ट्राई कीजिए कि आप प्रोप्राइटरशिप कीजिए, क्योंकि प्रोप्राइटरशिप कॉस्ट रन करने के लिए आप एक अप्रॉक्स आप टू थाउजेंड से लेके स्टार्टिंग में आपका थ्री थाउजेंड में आपका business रन हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। आप उसके बेस पे करंट अकाउंट ओपन कर लीजिए। करंट अकाउंट ओपन होने के बाद आप अपना business कीजिए। Business करने का जब आपकी growth होती है तो growth होने के बाद आप अपना या तो आप प्राइवेट लिमिटेड चले जाइए, एलएलपी पे, अब तब आप जाके रन कीजिए, तो उससे आपके लिए बेनिफिट है, ठीक है। सिंप्लीफाइड registration होता है, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, इसकी कॉस्ट नहीं होती, इसमें आपको डिजिटल सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, डिन की रिक्वायरमेंट नहीं होता, ये सारी चीज़ें आपका कॉस्ट बच जाता है, क्योंकि आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी तो दस हज़ार से लेके आपको ये फिफ्टीन थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड तक का जाता है एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी registration करवाते हैं। तो, तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए आप कभी भी ट्राई करते हैं, अगर स्टार्ट करते हैं कोई business तो आप कहीं जॉब भी कर रहे हैं उस बेसिस पे भी तो आप इसमें ये कर सकते हैं, ठीक है। Important to comply necessary for smooth operation, contact professional. अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी होता है तो आप हमारे दिए ऊपर वाले नंबर पे भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम ट्राई करेंगे कि आपको सारी चीज़ें आपको हेल्प करें, जिसके बेस पे आपकी सारी क्वेरी क्लियर हो जाए। होप वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you and धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में।